Hello students, Vasu education में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अपन पढ़ रहे थे पार्टनरशिप में interest on drawings. Interest on drawings चल रहा था अपना। ड्राइंग्स पे किस तरीके से इंटरेस्ट चार्ज करते हैं। फर्स्ट पॉइंट पढ़ा था जो मंथली बेसिस पे जो इंटरेस्ट, आज का ये भी टॉपिक है, past adjustments in close accounts. जब अकाउंट्स क्लोज हो जाते हैं, मान लो अपन ने पूरे फाइनल अकाउंट्स को क्लोज कर दिया, लेकिन ऐसी कोई एंट्री थी जो बच गई किसी का किन्हीं कारणों से, किन्हीं कारणों से अपन ने वो एंट्री करना भूल गए या अपन को उनका ध्यान नहीं रहा, किसी भी कारण से वो एंट्री रह गई। अब अकाउंट हमारे ने क्लोज कर दिया, नेट प्रॉफिट अपन ने निकाल लिया, प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट कर दिया लोगों में, पार्टनर्स में, लेकिन वो वो एंट्री याद आ गई। तो उस एंट्री का किस प्रकार से किस तरीके से अपन क्या करेंगे, एडजस्टमेंट करेंगे। उस एडजस्टमेंट को भी आज इस टॉपिक में सीखेंगे, इस चैप्टर में। सबसे पहले जो अपन इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स का टॉपिक चल रहा था अपने यहाँ पे, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स में अपन सीख रहे थे मंथली बेसिस पे। तो मैं एक बार थोड़ा सा रिवीजन करवा देता हूँ पिछला। मंथली के स्टार्टिंग में अगर वो ड्राइंग्स करता है बिगिनिंग ऑफ द मंथ, तो साढ़े छः महीने का क्या लगाते हैं अपन, इंटरेस्ट चार्ज करते हैं। अगर वो मिड ऑफ द मंथ करता है, every month, mid of every month, then interest will be charged six month. Six month का क्या किया जाएगा, इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा। अगर वो मंथ के एंड में करता है तो मंथ के एंड में इंटरेस्ट को जो चार्ज करेंगे अपन, वो करेंगे साढ़े पाँच महीने का। ये तो क्या था, मंथली था, जिसके अपन ने कई सारे क्वेश्चंस भी किए। और अपन ने अब आगे पढ़ेंगे क्वार्टरली। क्वार्टरली में अपन ने पढ़ा, क्वार्टरली भी एक्सप्लेन कर दिया था मैंने। अगर आपको एक्सप्लेनेशन नहीं पता है तो आप पिछला वीडियो देख सकते हैं उसके लिए, <clears throat> क्योंकि वो अच्छे से बनाया हुआ है उसके ऊपर, उस टॉपिक के ऊपर। आज इस टॉपिक को सीखेंगे, इसकी कुछ क्वेश्चंस करेंगे पहले। क्वार्टरली जब निकालते हैं तो बिगिनिंग ऑफ द क्वार्टरली जब होता है, जब बिगिनिंग ऑफ द क्वार्टरली होता है तो तब क्या कंडीशंस होती है, साढ़े सात महीने का लगाते हैं बिगिनिंग ऑफ द मंथ में, मिड ऑफ मंथ में लगाते हैं छः महीने का और सिक्स मंथ का, और एंड ऑफ द मंथ में लगाते हैं फोर पॉइंट फाइव मंथ का, मतलब साढ़े चार महीने का। तो ड्राइंग्स की है, जैसे कि इस क्वेश्चन में मैं पढ़ रहा हूँ इस क्वेश्चन को, इलस्ट्रेशन नंबर टेन अपन कर रहे हैं। ए बी सी तीन पार्टनर्स है, कितने पार्टनर्स है, ए बी और सी, तीन पार्टनर्स है in a firm. Calculate interest on drawings twelve percent, twelve percent लगाना है, ठीक है, पर एनम, पर एनम लगाना है। On the following drawings for the for the year ended on thirty first March two thousand seventeen. Two thousand seventeen को ये साल ख़त्म हो रहा है, उसका अपन को इंटरेस्ट चार्ज करना है।
ए ए ने जो ड्राइंग्स की है beginning of the each quarterly की है। It means quarter के शुरू में की है थ्री थाउज़ेंड तो मुझे आप बता सकते हैं कि एक ईयर में वन ईयर में कितने क्वार्टर होते हैं? तो मैं आपका रिवाइज करवा देता हूँ रिवीजन करवा देता हूँ कि एक तीन महीने का होता है क्वार्टर थ्री मंथ्स एक group of three months then called at quarter तो फोर क्वार्टर होते हैं इन ईयर फोर क्वार्टर होते हैं, एक साल में कितने होते हैं? चार क्वार्टर होते हैं। तो beginning of the each quarter quarter के शुरू में अगर तीन हज़ार रुपये विड्रॉल करता है तो चार क्वार्टर होते हैं तो टोटल ड्राइंग्स हो जाएगी twelve thousand clear total drawings कितनी हो जाएगी? ट्वेल्व थाउज़ेंड क्योंकि फोर वो और थ्री थाउज़ेंड करता है ड्राइंग्स तो ट्वेल्व थाउज़ेंड हो जाएगी टोटल ड्राइंग्स इसी प्रकार से जब वो मिडिल में करेगा, अब मिडिल में भी करे चाहे एंड में करे, करेगा तो फोर टाइम ही। अब फोर टाइम करेगा तो फोर थाउज़ेंड को फोर टाइम से करूँगा तो सिक्सटीन थाउज़ेंड आ जाएगा और ट्वेंटी फाइव हंड्रेड को करूँगा फोर टाइम फोर टाइम से टेन थाउज़ेंड आ जाएगा। मेरी बात आप लोगों को क्लियर समझ में आ रही होगी। ये तीन केस आए हैं, तीनों केस इसमें समझ लेंगे क्योंकि तीन ही केस बनते हैं क्वार्टरली में। Beginning of the each quarter, middle of the each quarter, end of the each quarter. तो समझते हैं आओ इंटरेस्ट कैसे चार्ज करेंगे। फॉर्मूला होता है अमाउंट, फॉर्मूला होता है amount multiply by rate, rate दे रखी twelve percent multiply by time, time का मतलब होता है कितने महीने का होता है, और डिवाइड में होता है हंड्रेड और मल्टीप्लाई में होता है ट्वेल्व। ट्वेल्व इसलिए होता है क्योंकि मंथ क्या होता है इसमें पूरे मंथ को कैलकुलेट नहीं करते, तो इसलिए। आओ चलते हैं इसके आंसर में। फर्स्ट क्वेश्चन रीड कर लो यहाँ से। Three thousand at the beginning of each quarter, each quarter का करेंगे पहले बिगिनिंग वाला, ठीक है, पढ़ो। थ्री थाउज़ेंड उसने ड्राइंग्स किए, फोर से मल्टीप्लाई किया क्योंकि एक साल में चार क्वार्टर होते हैं इसलिए इसने चार से मल्टीप्लाई किया है। साढ़े सात महीने का लगाना है, मिड में छः महीने का लगाना है और चार महीने, साढ़े चार महीने का लगाना है। ये मंथ का कैलकुलेशन करना आपको आता ही है। ये हमारा अमाउंट आ गया, ये वाला अमाउंट आ गया, अब फॉर्मूला लगा देंगे। Amount twelve thousand, month seven point five months और जो टाइम है वो आ जाएगा ट्वेल्व परसेंट, जो रेट है ट्वेल्व परसेंट आ जाएगा। इस तरीके से जो इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। अब आप इसको करके देख सकते हो, आप अपने कॉपी पेन आप जो लेके बैठे हो आप खुद करके देखो इन चीज़ों को कि आपसे हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। आप मेरी बात को ध्यान से सुनो और उसको कॉपी पेन से एक एक क्वेश्चन को आप अपने एंड बाई हैंड करो, समझ में आ जाएगा या ईजीली हो जाएगा। ट्वेल्व थाउजेंड ट्वेल्व से ट्वेल्व काट दिया, दो जीरो से दो जीरो काट दी, उसके बाद वन ट्वेंटी बचा, वन ट्वेंटी से वन पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन हंड्रेड आ जाएगा। क्लियर हो गई। बाकी के दो आप अब इसी प्रकार से करोगे। सिक्सटीन थाउजेंड ये आपको पता लग गया, सिक्स मंथ कैसे आया पता लग गया, यहाँ पे वो रख दिया और रेट लगा दी, बस इतना सा करना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है Virat ten percent per annum पे रेट के चार्ज करता है। क्या चार्ज करता है? इंटरेस्ट चार्ज करता है ड्राइंग्स पे। If the drawings during the year twenty thousand, अगर उसने during the year twenty thousand किए, पता ही नहीं कब किए कब नहीं की, तो जब पर एनम दे रखा होता है तो टेन परसेंट ही लगाते हैं directly. Two thousand per month, per month two thousand लगाता है, लेकिन ये नहीं दे रखा है इस क्वेश्चन में कि beginning of the end of the month कौन से मंथ का लगाना है। अब अपन को आइडिया ही नहीं है कि अपन को बिगिनिंग ऑफ द मंथ तो साढ़े छः महीने ले लेते हैं, अगर ये बोलता मिड ऑफ द मंथ तो छः महीने ले लेते हैं, एंड ऑफ द मंथ बोलता, लेकिन ये नहीं बोला कब है, लेकिन मंथली है तो मंथली में पर एनम दे देता है, तो अपन क्या करते हैं टेन परसेंट चार्ज करते हैं। तो ड्यूरिंग द ईयर यहाँ पे जो दे रखा है पर मंथ नहीं दे रखा है, इसका मतलब ये मानेंगे अपन कि पूरे साल की ड्राइंग्स है। ये जो ड्राइंग्स है ये पूरे साल की ड्राइंग्स है। मेरी बात समझ में आई? ये जो ड्राइंग्स है ये पूरे साल की ड्राइंग्स है। आओ समझते हैं कुछ और अच्छे से इसको। एक साल में इसने बीस हज़ार ड्राइंग्स किया और सेकंड केस है इसमें दो हज़ार पर मंथ का। दो हज़ार पर मंथ का मतलब होता है कि एक मंथ, दो मंथ, बारह मंथ होता है ना, तो two thousand into twelve, twenty four thousand आ जाएगा आंसर। की आएगा ये, ये अमाउंट है इस साल का। अब इस पर कैसे इंटरेस्ट चार्ज करते हैं वही फॉर्मूला लगाएंगे। यहाँ पे अमाउंट और रेट। अब टाइम नहीं लेंगे क्योंकि इसने टाइम की पर्टिकुलरली अपन को टाइम बताया ही नहीं इसने। अगर ये टाइम बता देता तो अपन उसके अकॉर्डिंगली करते हैं, जब टाइम नहीं बताता तो उसको अपन इसके अकॉर्डिंगली करते हैं। तो मैं बता देता हूँ फर्स्ट केस क्या था। फर्स्ट केस था if this drawings during the year to twenty thousand, तो ट्वेंटी थाउजेंड इसने यहाँ लिया, ये ट्वेंटी थाउजेंड लिया और टेन परसेंट रेट दे रखी है, लगा दिया दो हज़ार पे इंटरेस्ट चार्ज हो गया। यहाँ पे टोटल ड्राइंग्स दे रखी है two thousand into twelve, twenty four thousand, twenty four thousand को टेन परसेंट लगाया तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड आ गया। इस तरीके से क्वेश्चन करना है विदाउट एनी पर्टिकुलर टाइम, या जब समझ में नहीं आए कि टाइम ड्यूरेशन दे नहीं रखा हो, तब अगर ये दे रखा होता है तो अपन पूरा पूरा लगाते हैं। और मैं आपको बता दूं, अगर ये टाइम का इन्फॉर्मेशन नहीं होता, अपन को पता ही नहीं होता कि कब क्या करना है, तो कब विड्रॉल कर लिया, मन चाहे जब विड्रॉल कर लिया, एक महीने में कई बार तीन, तीन बार विड्रॉल कर लेता है, एक महीने में कई बार दो बार विड्रॉल कर लेता है, जब ज़रूरत पड़ती है पैसों की तभी निकाल लेता है, कोई फिक्स टाइम नहीं उसका निकालने का। भाई वो ऐसा नहीं है कि मिड ऑफ द मंथ निकाल रहा है, मिड ऑफ द क्वार्टर निकाल रहा है, ऐसा कोई पर्टिकुलर उसका टाइम नहीं है। ऐसी कंडीशन में, ऐसी सिचुएशन में अपन क्या करते हैं, सिक्स मंथ का चार्ज करते हैं। कितने मंथ का? सिक्स मंथ का। लेकिन वहाँ पे अगर पर एनम दे देता है रेट, तो वहाँ पे क्या करेंगे अपन, जैसे कि इसने एक लाइन लिख रखी है, rate of the interest is given, rate of the interest is given without the word per annum, therefore interest is calculate for the whole year. तो रेट ऑफ इंटरेस्ट में कितना चार्ज लगाएंगे, पूरा का पूरा चार्ज लगाएंगे, जैसे अभी मैंने लगाया है इस क्वेश्चन में।
वो उस टॉपिक का था, उस टॉपिक के अपन ने दो क्वेश्चन कर लिए, practice में हो गया। अब एक नया टॉपिक आता है, इसी चैप्टर का एक टॉपिक है जो है past adjustment in closed partnership accounts. इससे समझ में आ रहा होगा, इसके नाम ही ऐसा है, अद्भुत सा नाम है इसका, पास्ट एडजस्टमेंट मतलब क्लोज्ड पार्टनरशिप। पार्टनरशिप में अकाउंट्स को क्लोज्ड कर दिया गया है, then उसके बाद में कोई चीज़ रिकॉल होती है, उस रिकॉल होकर उसका एडजस्टमेंट करते हैं। उसका एडजस्टमेंट करना हो तो कैसे करेंगे? अब अपन ठहरे अकाउंटेंट, अपन को तो जॉब करनी है वहाँ पे। अगर अपन को जॉब करनी है तो फिर अपन को ये काम तो करना ही पड़ आना चाहिए कि भूल चूक हर आदमी का स्वभाव है, हर आदमी का नेचर है कि भूल ही जाता है कोई ना कोई चीज़। तो कौन कौन सी चीज़ भूलता है या कौन कौन सी टर्म्स भूलता है, कौन कौन सी चीज़ भूल सकता है, उसका किस तरीके से चार्ज किया जाता है, वो अपन बहुत डीपली जाकर इसको पढ़ने वाला है। आओ पढ़ते हैं। Sometimes profit of the firm is distribute among the partners for a particular period without, without giving consideration to terms. क्या पढ़ा मैंने? कई बार क्या होता है, प्रॉफिट जो है ना बांट दिया जाता है पार्टनर्स के बीच में पर्टिकुलर पीरियड का, without giving consideration to terms and conditions laid down in the partnership deed. मतलब जो पार्टनरशिप में लिखा हुआ है ना उसके अकॉर्डिंगली अपन प्रॉफिट को नहीं बांटते हैं और अपन ऐसे नॉर्मली बांट दिया, बांट देते हैं। और फिर उसके बाद में सच इग्नोर्ड और ओमिटेड, या तो इग्नोर कर देते हैं या वो रह जाती है चीज़ें। Terms and condition are required to adjust, फिर उसको क्या करना पड़ता है, एडजस्ट करना पड़ता है after the closed of the accounting period. क्या करना पड़ता है, अकाउंटिंग पीरियड क्लोज होने के बाद में अपन को क्या करना पड़ेगा, एडजस्ट करना पड़ेगा उस चीज़ को। Since some accounting treatment is required to correct the past error and omission, कई बार वो गलती भी हो जाती है कि अपन से जल्दीबाजी में अकाउंट्स बनाए तो जल्दीबाजी में कोई गलती हो गई, अब ह्यूमन नेचर है, गलती तो हो ही सकती है, या फिर ओमिशंस भूल गए अपन उस चीज़ को। The such treatment is called, इस तरीके के ट्रीटमेंट क्या कहलाते हैं, पास्ट एडजस्टमेंट। क्या कहलाते हैं, पास्ट एडजस्टमेंट कहलाते हैं। Situation for past adjustment arise when, ऐसी कौन कौन सी सिचुएशन है जो अपन उसको ऐसी अराइज होती है, ऐसे पता कर आ, चलता है कि वो भूल सकते हैं, उसका एडजस्टमेंट कर सकते हैं अपन। करते हैं उन सिचुएशन को डीपली <clears throat> पढ़ते हैं उसको बहुत अच्छे से। आप इसको बहुत अच्छे से सुनो। सिचुएशन कौन कौन सी है? फर्स्ट सिचुएशन है interest on capital is completely omitted. Interest on capital देना था, डीड में लिखा हुआ था, देखो पता हुआ मुझे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का मैंने करवाता है, मैं एक उसका रिवीजन करवा देता हूँ। एक मैंने टॉपिक पढ़ाया था इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का बहुत साल पहले, मतलब आपने देखा होगा कुछ वीडियो में, इसके पुराने वीडियो में तो तीसरे नंबर के चौथे नंबर की क्लास थी वो, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के बारे में क्या पढ़ा था अपन ने? उसमें पढ़ा था कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चाहे पार्टनरशिप डीड में अगर नहीं लिखा हुआ है, अगर पा, पा, पार्टनरशिप डीड में वो फीचर साइलेंट किया हुआ है तो अपन interest on charge interest on capital नहीं देंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। दूसरी कंडीशन थी interest on capital partnership deed में लिखा हुआ है, लेकिन बिज़नेस में अगर लॉस हो गया, क्या हो गया? बिज़नेस में अगर लॉस हो गया तो क्या करेंगे? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं देंगे। उसके नेक्स्ट कंडीशन थी, अगर प्रॉफिट हो गया बहुत अच्छा खासा तो interest on capital interest profit भी हो गया और पार्टनरशिप डीड में भी लिखा हुआ है तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को दे दिया जाएगा। एक कंडीशन और थी उसमें कि प्रॉफिट इतना नहीं हुआ जितना होना चाहिए था। अब डीड में लिखा हुआ है और प्रॉफिट भी हुआ है, लेकिन इतना नहीं हुआ जितना होना चाहिए, क्योंकि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मुझे एक लाख रुपए देना है और प्रॉफिट हुआ है मुझे पचास हज़ार का, तो कैसे एडजस्टमेंट होगा? तो फिर उस प्रॉफिट को क्या करते हैं, कैपिटल रेशियो में बांट देते हैं। ये बहुत याद रखने वाली बात है, ध्यान से सुनो आप इस बात को कि अगर कैपिटल इंटरेस्ट, कैपिटल पर जो इंटरेस्ट है वो ज़्यादा होता है और प्रॉफिट कम होता है, ऐसी सिचुएशन में, ऐसी कंडीशन में अपन प्रॉफिट को कैपिटल रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। मेरी बात आपको क्लियर समझ में आ गई होगी। <clears throat> तो आज वही चीज़ आई है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अगर भूल गए हो अपन तो क्या करेंगे, charge in the books of more less, तो <clears throat> charge in the books at more, या फिर कम ज़्यादा कर दिया हो, मतलब देना बीस हज़ार था दे दिया, देना ट्वेंटी थाउजेंड था दे दिया टेन थाउजेंड, या फिर देना ट्वेंटी था दे दिया फिफ्टी थाउजेंड, कम ज़्यादा हो गया। फर्स्ट पॉइंट समझ में आ गया होगा। Second point, interest on drawings is omitted. Interest on drawings, firm की तो बेचारी की एक इनकम होती है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, उसको भी भूल गए अपन, उसको भूल गए तो फिर क्या करेंगे अपन, उसको चार्ज करेंगे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स को। सैलरी कमीशन, मान लो कोई किसी ने बड़े अच्छा से काम किया था, उसको कमीशन देना था, मतलब उसने बहुत अच्छा काम किया तो उसको कमीशन देना था, अब वो कमीशन देना भूल गए, तो ऐसी कंडीशन में उसको क्या देंगे, कमीशन देंगे। या किसी सैलरी पार्टनर को सैलरी देना भूल गए तो वो भी देंगे। Profit have been divided in wrong ratio, अब देना था इक्वल रेशियो में, बांट दिया अलग रेशियो में, या फिर अलग रेशियो में बांट दिया, देना इक्वल था, कुछ भी, कुछ भी का मतलब ये है कि रेशियो जो होना चाहिए था वो नहीं था, अलग रेशियो था। क्लियर? इसका लिए एक एग्जांपल ले लेता हूँ मैं। ए बी एक दो पार्टनर्स है, क्या है, ए बी दो पार्टनर्स है, वन इस टू टू में रेशियो बांटते हैं, लेकिन ए बी ने क्या करा, टू इस टू वन में प्रॉफिट बांट दिया, जल्दीबाजी में तो वन इस टू टू की जगह टू इस टू वन बांट दिया, तो that is wrong ratio में बट गया ना। तो इसको प्रॉफिट को अगर रॉन्ग रेशियो में बांटेगा तो इफेक्ट तो पड़ेगा ही पड़ेगा, किस पे, प्रॉफिट पे। किस बेचारे ए को कम मिलना चाहिए था, बी को ज़्यादा मिलना चाहिए था, लेकिन हुआ क्या, यहाँ पे ए को ज़्यादा मिल गया और बी को कम मिला, तो ये तो बहुत गलत हो गया, तो फिर उसको सही का सही करना पड़ेगा। फिफ्थ कंडीशन आती है, profit sharing ratio is changed without रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट कहने का मतलब ये है प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जो था वो चेंज कर दिया गया था और उस इफेक्ट को अपन ने कंसिडर नहीं करा। कहने का मतलब अपन ने जो प्रॉफिट रेशियो चेंज किया, जैसे साल शुरू होता है एक अप्रैल से, मेरी बात समझ में आ रही है आपको? एक अप्रैल से क्या होता है, साल शुरू होता है और एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक साल चलता है। अब मैंने क्या हुआ, एक जनवरी को मैंने रेशियो चेंज कर लिया अपना। रेशियो का मतलब मैंने और कैपिटल लगा दी या मैंने कैपिटल निकाल ली, तो ऐसी कंडीशंस में क्या होता है कि वो रेशियो कम हो जाता है, कई बार ज़्यादा भी हो जाता है, तो उसका इफेक्ट नहीं डाला मैंने किसमें, अपने अकाउंट्स में, प्रॉफिट में, तो उसका इफेक्ट डालना ज़रूरी था। तो ये इसको बोलते हैं रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट। मेरी बात क्लियर हो गई। पांच सिचुएशन ऐसी होती है जो अपन को देखनी पड़ती है। अब क्वेश्चन कैसे आता है पेपर में, क्वेश्चन मैं बताता हूँ कि ऐसे आता है, <clears throat> वो कौन कौन सी सिचुएशन है, समझो मेरी बात को, ऐसी कौन कौन सी सिचुएशन है कि जो पास्ट एडजस्टमेंट में अराइज होती है। लिखो, राइट द फोर कंडीशंस जो अराइज होती है पास्ट एडजस्टमेंट में। अब आप क्या लिखोगे, इन पांचों में से कोई भी चार लिख देना। एज इट इज नोट्स, ये इंपॉर्टेंट नोट्स मैं बना रहा हूँ आपके लिए मेहनत करके, तो आप इसका पूरा पूरा यूटिलाइज करो और इनको बार बार, ये नहीं आप एक बार देख लिए हो गया, फ्री टाइम पे अब दो बार देख सकते हो तो दो बार देखो। अब जिसका जैसे पुराने रिव्यू का रिवीजन करना हो तो रिवीजन कर लो, ये आप करो, क्योंकि इससे क्या होगा और अच्छे से होता जाएगा धीरे धीरे कोर्स तो आगे बढ़ता जाएगा, चैप्टर होते जाएंगे। अभी इस चैप्टर में ज़्यादा दिन नहीं बचे, अभी चैप्टर दो या तीन दिन में, दो या तीन क्लास और होंगी, दो या तीन तो मुश्किल से एक क्लास और होगी, एक क्लास और होगी इस टॉपिक की, फिर एक रिवीजन की क्लास और लूँगा, क्योंकि रिवीजन बहुत ज़रूरी करवाना। अगर मैंने रिवीजन नहीं करवाया तो आप ये जो पढ़ रहे हो सब कुछ भूल जाओगे, और भूलने के बाद क्या होता है फिर चीज़ें ऐसे लगता है जैसे बहुत साल पहले पढ़ी हुई हो या पढ़ी ही नहीं हो, बिल्कुल ऐसे लगता है ख़त्म सा हो गया, बोला क्या पढ़ा है सर आपने। तो इसलिए रिवीजन बहुत ज़रूरी है, आप रिवीजन तो करो और आप अपने ऊपर भी करो, फिर मैं बाद में एक क्लास रिवीजन की लगाऊंगा इसकी, फर्स्ट पूरा चैप्टर होने के बाद में। अभी शायद इसकी एक और क्लास हो सकती है आपकी, फिर एक रिवीजन की होगी, ठीक है। चलते हैं अब आगे इस टॉपिक में सिचुएशन समझ ली, आप समझते हैं इसके मेथड क्या क्या होते हैं। ये थोड़ा सा मतलब अच्छा टॉपिक है और इसमें से क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम बनते हैं, मैक्सिमम टाइम इसकी टॉपिक से क्वेश्चन बनते हैं। तो मेरी बात आप अच्छे से ध्यानपूर्वक क्लियरली समझते चलो। मैंने समझाया था अभी पास्ट एडजस्टमेंट, पास्ट एडजस्टमेंट का मैंने मीनिंग समझाया पहले कि क्या क्या होता है, वो कब कब करते हैं, फिर उसकी कंडीशंस कौन कौन सी कंडीशन रह जाती है। मेरी बात, अब उसके क्या क्या मेथड है, अब अपन को एडजस्टमेंट करना है तो क्या करेंगे कैसे, तो उसका फर्स्ट मेथड है past adjustment by passing single entry. केवल एक एंट्री करके, केवल मात्र एक एंट्री करके अपन उसका एडजस्टमेंट कर सकते हैं। उस एंट्री को बोलते हैं, एंट्री क्या है वो, एंट्री है gaining partners capital account debit to sacrificing partners. Entry सिर्फ इतनी सी है, लेकिन अब इस एंट्री में सर हमको तो बिल्कुल कुछ पता ही नहीं, तो अब समझो इसके आगे कहानी, इसको अच्छे से समझो।
Under this method the capital account of the partners who had been credited in excess would be debited and the capital account of the partners who had been credited less amount would be credited, making an entry for net effect. समझे कुछ? नहीं समझे? समझो। मान लो दो पार्टनर है, क्या है ये दो पार्टनर है भाई साहब, इन पार्टनर ने डिसाइड कर लिया कि हम है ना बराबर बराबर रेशियो में बांटेंगे प्रॉफिट, लेकिन इनका पुराना रेशियो था टू इज टू वन, ये था। अब इनको जो प्रॉफिट हुआ ना वो हुआ थर्टी थाउजेंड का, थर्टी थाउजेंड का प्रॉफिट हुआ। टोटल प्रॉफिट कितना हुआ, आराम से समझना, इसको ध्यान से समझना। मैंने जो रेशियो लिया है वो लेना ये था वन इज टू वन, लेकिन ले कौन सा लिया, टू इज टू वन ले लिया। ये ऐसे होता है, ये एक केस जो मैंने पांच केस में से एक केस उठाया ये वाला। अब थर्टी थाउजेंड को बराबर बराबर बांटने के लिए दो ही तो पार्टनर थे, फिफ्टीन फिफ्टी थाउजेंड बांट सकते थे। कितने कितने बांट सकते थे, फिफ्टीन फिफ्टीन थाउजेंड दे सकते थे उनको दोनों को, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हुआ क्या, टू इज टू वन में बांट दिया। अब टू इज टू वन मन का मतलब समझते हो, रेशियो में बांटना, रेशियो में बांट के देखना आप अपनी कॉपी में, तो समझ में आएगा आपको। टू इज टू वन में ट्वेंटी थाउजेंड और टेन थाउजेंड ऐसे बढ़ेगा। बांटना फिफ्टीन थाउजेंड था, मतलब सब दोनों पार्टनर्स को ए और बी को देना पंद्रह पंद्रह हज़ार था, लेकिन ए को अपन ने बीस हज़ार दे दिए, बी को दस हज़ार दे दिए। तो बताओ मुझे फ़ायदा किसको हुआ? ए को। ए को देना था पंद्रह हज़ार ही, ए को पंद्रह हज़ार ही देना था, लेकिन दे कितना दिया, ट्वेंटी थाउजेंड। तो पाँच हज़ार ए को ज़्यादा दे दिए ना अपन ने, तो नहीं देना चाहिए थे, तो फ़ायदा हुआ ना उसको, गेनिंग हुआ। और सेक्रीफाइस किसका हुआ? सेक्रीफाइस का मतलब होता है नुकसान, किसने त्याग किया, किसने अपना हिस्सा छोड़ दिया, जिस किसी ने हिस्सा जो अपना हिस्सा छोड़ देते हैं ना उसको क्या बोलते हैं, सेक्रीफाइस कर दिया मैंने। तो इस यहाँ पे सेक्रीफाइस किसने किया, बी ने। बी को पंद्रह हज़ार मिलने चाहिए थे, लेकिन मिले कितने, दस हज़ार ही मिले। यहाँ पे देखो, आराम समझो इस बात को कि कितना दस हज़ार ही मिले बेचारे को, तो बोला सेक्रीफाइस हो गया। तो ऐसी कंडीशन में अब लेकिन बिजनेस में ऐसे थोड़ी चलेगा, दान दक्षिणा चल दे दी भाई, अब मैंने मान ले तू तू ले जा, तू ऐसा कर, ऐसा नहीं चलता। बिजनेस में अपन को इक्वली बांटना ही पड़ेगा, जो चल रहा है, जो डीड में लिखा हुआ है, जो एग्रीमेंट में है, उस अकॉर्डिंगली करना पड़ेगा। तो आते हैं फिर इस इसको पाँच हज़ार पे बी को कैसे दें। तो एक ये होता है कि मैं ए से पूरा पैसा मंगवा लूँ पहले, भाई साहब पंद्रह हज़ार आपको जो बीस हज़ार देते ना भाई साहब लेके आओ आप, और फिर उसमें से पंद्रह हज़ार उसको दे दूँ, और बी से बोलूँ भाई साहब आपको दस हज़ार देते ना वो लेके आओ, फिर वो पाँच हज़ार उसको मिला के दस पंद्रह, उसको पंद्रह हज़ार उसको दे दूँ, या तो ऐसा कर लूँ, तो ये तो बेवकूफ़ी है, उससे पैसा मंगवा रहे हो फिर उसी को दे रहे हो, उससे बढ़िया है ना भाई साहब आपको बीस हज़ार दिए थे, आपको देने पंद्रह हज़ार थे, पाँच हज़ार आप वापस ले आओ। बी को बोलो भाई साहब आपको पंद्रह हज़ार देने थे और आपको दिए मैंने दस हज़ार ही है, तो आप पाँच हज़ार रुपये आप ले जाओ, तो हो गई ना सीधी सी एंट्री, ऐसे पाँच हज़ार रुपये लिए और बी को दिए, तो ए को लेने का, लेने से जब उसको लेंगे पैसे तो उसको डेबिट करेंगे। तो यहाँ पे आपको अच्छे समझ में आ गई होगी एंट्री कि क्या समझाना चाह रहा हूँ मैं। एंट्री क्या समझाई मैंने कि गेनिंग पार्टनर्स, जो गेनिंग है, गेनिंग किसको हुआ, ए को ही तो हुआ है, ए को तो, तो A capital account debit to B capital. मैं जो बोलता हूँ ना यहाँ पे, हो सकता है रिटर्न में ढंग से नहीं हो पाता हो, लेकिन जो मैं बोलता हूँ उस पर ध्यान रखना। To back B capital account, clear. तो ए की कैपिटल को डेबिट कर दिया, बी की कैपिटल को क्रेडिट कर दिया। अब मैंने आपको बताया था कि जिसको फ़ायदा होता है उसकी कैपिटल को क्रेडिट करते हैं, तो फ़ायदा किसको हो रहा है, अब मतलब जिसको पैसा दे रहा हूँ, बी को दे रहा हूँ ना पाँच हज़ार रुपये। वापस मैं एक बार समझा देता हूँ इसको। मैंने ए और बी दो पार्टनर लिए थे, ए और बी को पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये मैंने देने थे क्योंकि मुझे तीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ था, लेकिन मैंने उनको क्या दे दिया, ए को मैंने बीस दे दिए, बी को मैंने दस हज़ार दे दिए, जो कि गलत था। अब जो रेशो गलत हो गया तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पास्ट एडजस्टमेंट की एंट्री करनी पड़ेगी। अब पास्ट एडजस्टमेंट की एंट्री में मुझे देखना पड़ेगा कि एक सिंगल एंट्री से काम चल सकता है मेरा, क्योंकि एक ही के एक ही एंट्री करनी थी मुझे, तो एक एंट्री मैंने देखा कि ए को फ़ायदा हुआ है, बी को नुकसान हुआ है, तो ए का जो फ़ायदा हुआ है वो ज़्यादा हुआ है तो वो ले लूँ मैं और बी को दे दूँ। तो ए को जो लेने का एंट्री होता है उसको करते हैं डेबिट, और बी को जो देने की होती है उसको करते हैं क्रेडिट। तो जिसको नुकसान हो, जिसको फ़ायदा हो गया, जिसको गेन हो गया, पंद्रह की जगह बीस हज़ार मिल गए बेचारे को, तो उसको फ़ायदा हो गया ना, उससे को क्या कर देंगे डेबिट, और जिसको नुकसान हुआ बेचारे को उसको क्या कर देंगे क्रेडिट। मेरी बात समझ में आ गई। जिसने को गेन हुआ है उसको डेबिट, जिसको सेक्रीफाइस हुआ है उसको क्रेडिट, जिसको गेन हुआ है उसको डेबिट, जिसको सेक्रीफाइस किया है उसने उसको क्रेडिट। मेरी बात क्लियर समझ में आ गई होगी। तो gaining partners capital account debit to sacrificing partners capital account. देखो मैंने ब्रैकेट में भी लिखा है रिसीव्ड मोर अमाउंट, जिसने ज़्यादा पैसा ले लिया, जिसके पास ज़्यादा पैसा पहुंच गया वो, और नीचे लिखा मैंने रिसीव्ड लेस अमाउंट। अब मैंने इसका मतलब ये ही है कि मैंने उसको, जिसको कम पैसा मिला है, जिसको कम प्राप्त हुआ है, तो आप समझ गए होंगे, अब तो अच्छे से, बहुत अच्छे समझ में आ गई होगी चीज़, ऐसा मैं मानता हूँ आपके लिए। अब दूसरा मेथड क्या है, ये तो हो गया फर्स्ट मेथड, ठीक है। अब चलते हैं दूसरे मेथड में, adjustment through profit and loss adjustment account.
वो कैसे एडजस्टमेंट करते हैं पी एन एल एडजस्टमेंट में। अब मैं बताऊँ, एक केस था ना तब तो अपन एक सिंगल एंट्री कर ली, लेकिन अगर जब एक केस नहीं होगा तो करना पड़ेगा ना भैया, एडजस्टमेंट अकाउंट खोलना ही पड़ेगा। मान लो मैंने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स भी देना भूल गया, सैलरी भी देना भूल गया, कमीशन भी, मतलब मैंने जल्दीबाजी में उनको प्रॉफिट बांट दिया, तू ले जा यार, तू ले जा, पूरा का पूरा तू ही ले जा, ऐसा कर। लेकिन अब करना तो पड़ेगा ना अकाउंट सही को, ये भावनाओं में थोड़ी चलेगी दुकानें। आ जाओ, adjustment through profit and loss adjustment account, first case है तो अपन ने सिंगल एंट्री का समझ लिया, सेकंड एंट्री में ये होता है। तो इसमें पी एन एल एडजस्टमेंट को डेबिट कर देते हैं और जो देना होता है उसको, जैसे कि मैंने को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना था और पार्टनर सैलरी देनी थी, तो मैं एक बात बताओ, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देता हूँ, पार्टनर सैलरी देता हूँ, पार्टनर्स को कमीशन देता हूँ, तो उसमें फ़ायदा किसको होता है, मतलब किसको पैसा प्राप्त होता है, पार्टनर्स को तो होता है। तो पार्टनर्स की कैपिटल को देखो क्रेडिट कर रखा है मैंने, ये मैं इसके डीपली समझा रहा हूँ क्रेडिट क्यों किया है, डेबिट क्यों किया है। बाकी इतना डीपली समझना, अगर जो समझना चाहता है उसको मैं क्लास में तो और अच्छे समझाऊंगा ही, बाकी यहाँ पे भी आप अच्छे समझ सकते हो। पार्टनर्स कैपिटल करंट अकाउंट को यहाँ क्रेडिट इसलिए किया है क्योंकि पार्टनर्स को यहाँ पे पैसा मिल रहा है, और पी एन एल एडजस्टमेंट को इसलिए डेबिट किया है क्योंकि मुझे पी एन एल एडजस्टमेंट खोल करके ही मुझे क्या करना पड़, करना चाहिए, इसका पास्ट एडजस्टमेंट करना है, इसलिए इस अकाउंट को डेबिट क्रेडिट किया जाएगा रिवर्स में। जैसे अपन ने इलेवंथ क्लास में आपने देखा होगा सस्पेंस अकाउंट खुलता था जहाँ पे अकाउंट मैच नहीं होता था, जहाँ अमाउंट मैच नहीं होता था, जहाँ डेबिट क्रेडिट एंट्री मैच नहीं हो रही थी, तो उसको एक बार के लिए मैच कराने के लिए क्या खोल देते थे, P N L profit and loss suspense account खोल देते थे। इसीलिए यहाँ पे भी अब यहाँ पे थोड़ी चीज़ें अलग है क्योंकि वो ट्रायल बैलेंस में ही खुलता है, suspense account only trial balance, trial balance को मैच कराने के लिए ही सस्पेंस अकाउंट को ओपन किया जाता है। लेकिन यहाँ पे अपन को मैच नहीं करवाना, अपन को उन एडजस्टमेंट पे काम करना है जिसको अपन भूल गए या जानबूझकर गलती कर दी या जल्दीबाजी में अपन ने कोई काम कर दिया। तो यहाँ पे करेंगे profit and loss adjustment account को डेबिट। देन सेकेंड एंट्री होती है for omission of interest on drawings. Interest on drawings को ओमिशन भूल गए अपन, तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स तो फर्म की इनकम होती है ना भैया। अब फर्म की इनकम होती है तो फर्म को फ़ायदा होगा, तो देखो फर्म को फ़ायदा होगा तो फर्म का अकाउंट क्या कर रहे हैं, क्रेडिट। और नुकसान किसको होता है, मतलब देता है ना, पार्टनर्स देते हैं, तो पार्टनर्स का अकाउंट कर रहा है डेबिट। यहाँ पे पार्टनर्स को मिला तो इसका अकाउंट हो गया क्रेडिट। समझो आप इस बात समझो, बहुत अच्छी बात बता रहा हूँ। पार्टनर्स को यहाँ पे मिला भाई, कैपिटल भी पार्टनर्स को, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पार्टनर्स को दी जाती है, सैलरी कमीशन सब पार्टनर्स को दी जाती है। यहाँ मिला तो इसको क्रेडिट, यहाँ पार्टनर्स ने दिया क्योंकि इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स पार्टनर्स देता है तो इसको कर दिया डेबिट। और दोनों अपोजिट इवेंट क्या आ गया, पी एन एल एडजस्टमेंट आ गया बाकी के टाइम। यह एंट्री है तो यहाँ पे समझ में आ गया आपको। चलते हैं आगे।
इसी प्रकार से थर्ड एंट्री है। अब थर्ड एंट्री में बोला गया कि अगर अब इस तरीके से मैंने डेबिट क्रेडिट किया, डेबिट क्रेडिट डेबिट क्रेडिट किया और पी एन एल एडजस्टमेंट में अब पी एन एल एडजस्टमेंट का लास्ट में आके देखा क्या प्रॉफिट हुआ क्या लॉस हुआ। अगर प्रॉफिट होता है, मान लो पी एन एल एडजस्टमेंट में जो एंट्री बोली उससे जिस किसी को प्रॉफिट हुआ है, तो अब प्रॉफिट होते ही किसको होगा प्रॉफिट, पार्टनर्स को। तो पार्टनर्स को मिलेगा ना भाई, अगर पार्टनर्स को मिलेगा तो उसका अकाउंट क्या करूँगा, क्रेडिट। अभी भी बताया, जिस अगर पार्टनर्स को मिल रहा है पार्टनर्स का अकाउंट क्रेडिट तो उसका क्रेडिट। और नेक्स्ट केस है, आ जाओ, अगर लॉस होता है तो लॉस होता है तो क्या करेंगे, पार्टनर्स कैपिटल को इसकी रिवर्स एंट्री कर देते हैं। क्या कर देते हैं भैया, रिवर्स एंट्री कर देते हैं। अब मैंने क्या क्या बनाया आपको, ऐसा पी एन एल एडजस्टमेंट अकाउंट बनाया। क्या बनाया, पी एन एल एडजस्टमेंट अकाउंट बनाया। ये बना, इस तरीके से बनाना आपको। अगर जनरल एंट्रीज करनी है आपको, जनरल क्वेश्चन में आएगा लिखा हुआ बाकायदा, घबराने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन में लिखा हुआ था कि आप एंट्री करके बताओ, तो आपको एंट्री इस तरीके से करनी है। बोला आप अकाउंट बनाओ तो अकाउंट इस तरीके से बनाना है। अब बोला सर कुछ भी नहीं बोला, ना एंट्री के लिए बोला ना अकाउंट के लिए बोला, तब क्या करेंगे? बोला तब कुछ नहीं करना, अकाउंट बनाना। अकाउंट ईजी होता है। क्या होता है, अकाउंट ईजी होता है बनाना। आओ समझते हैं कैसे। देखो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, अरे आओ भैया, interest on capital, salary, commission, तीनों चीज़ इधर ही तो आती थी। कौन से में, P N L appropriation account में। याद करो उस बहुत पुराने दिनों को जब मैं P N L appropriation account बनाना आपको सिखाया था। P N L appropriation account में मैंने प्रॉफिट को बांटना सिखाया था। प्रॉफिट किसके बीच में बांटते हैं, पार्टनर्स के बीच में। तो पार्टनर से लेते क्या है, सिर्फ इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स, बाकी सब देते देते हैं, और कुछ नहीं देता तो उसको प्रॉफिट को बांट दिया जाता है। तो देखो यहाँ पे कैपिटल भी इधर आई, सैलरी, कमीशन, अभी जो बचेगा वो इधर बांट दिया जाएगा। क्लियर। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स और पार्टनर्स कैपिटल, अगर कोई लॉस हुआ है तो इधर आ जाता है। मान लो प्रॉफिट नहीं हो, लॉस हो जाए तो लॉस यहाँ आ जाता है, ठीक है ना। लॉस को यहाँ बांट देंगे और इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स यहाँ, क्योंकि भूलने वाली चीज़ें यही तो है, यही तो बताई थी मैंने, ये चीज़ भूल सकते हैं अपन। समझ में आ रहा है क्या भैया? एक बार और समझ लो इन चीज़ों को, क्योंकि बहुत अच्छी लास्ट आ गया, thanks for watching आ गया देखने का। अब आप लाइक सब्सक्राइब तो करते ही नहीं हो, अगर आपको अच्छा लगता है तो कर दिया करो। चलो पढ़ो। Interest on capital, partner salary, partners commission, ये तीनों चीज़ क्या है, भूल गए अपन तो इनको अपन देंगे और देंगे तो इधर ही दे देंगे, और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स भूल गए तो लेंगे तो इधर ही लेते हैं। तो देना लेना क्या होता है मैं बता देता हूँ। पार्टनर्स को मिलेगा कोई चीज़ तो इधर आएगी, पार्टनर्स देंगे तो इधर आएगा, फर्म देगी तो इधर आती है और फर्म लेगी तो इधर आती है। समझो, फर्म देती है तो इधर लिखती है, फर्म लेती है तो इधर लिखती है, पार्टनर्स देते हैं तो इधर लिखते हैं, और तो अपन को तो फर्म से समझना है, फर्म से समझो क्योंकि फर्म में ही अपन अकाउंट बनाते हैं और फर्म को अपन लेके चलते हैं। तो फर्म जो देती है किसको, पार्टनर्स को, वो इधर लिखते हैं। फर्म जो लेती है पार्टनर्स से, वो इधर लिखते हैं। बात समझ में आ गई होगी अच्छे से। ये वीडियो मैंने बनाया आपके लिए और इसके आगे का वीडियो जो उसमें मैं फर्स्ट चैप्टर आपको पूरा करवा दूंगा और फिर कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे और कुछ रिवीजन भी करेंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो देखने के लिए। Thank you so much.